welcome to new lesson आज के लेसें में मैं आपको एक बिल्कुल बेसिक Google search एड बना के दिखाऊंगा बिल्कुल बेसिक जो भी इसमें complex features हैं活 को हम नहीं देखेंगे आज बिल्कुल हम basic add बना के देखेंगे ताकि आपको एक idea लग जाए कि add बनती कैसे है from start to end देन हम उसकी बेस जो उसकी complex चीज़े हैं वो हम आगे के lessons में देखेंगे धीरे धीरे आज हम एकदम basic देखेंगे अब देखो सबस्यादा mistake लोग करते क्या है in digital marketing वो ना complex चीज़ों के पीछे ज़्यादा भागते हैं and they ignore the basics और fact यह है कि जो basics है अगर आप उनको सही से master नहीं करोगे then complex चीज़े या advanced चीज़े सीखे कुछ होने नहीं वागे so first focus on the basics and make sure कि आप उनके master बन रहो ठीक है तो आज एक एकदम हम basic campaign मनाते हैं तो जैसे आपने dashboard में जाओगे ads.google.com आपको प्लस sign क्लिक करना है campaign और देन आपको करना है new campaign अब देखो Google आपको यहाँ पर 5-6 option दे रहा है क्या कह रहा है Google आपसे कि select the goal जो कि आप इस campaign से achieve करना चाहते हो आपको Google बड़े साड़े option दे रहा है कि आप क्या चाहते हो इस campaign से sales चाहते हो leads चाहते हो, traffic चाहते हो, brand awareness चाहते हो, reach चाहते हो, app promotion चाहते हो आप चाहते हो, और last में एक option दे रहा है आपको वो create a campaign without a goal अब देखो होता क्या है, अगर आप यह sales select करोगे तो Google करेगा क्या Google आपको आपके goal के हिसाब से जो भी features हैं वो दिखाएगा ठीक है, Google क्या करेगा, suppose करो आपने sales select किया, तो आगे जो Google है आगे add बनाने का जो process है, वो sales के according कर देगा अगर आपने select किया lead, तो Google करेगा क्या, आगे के जो option है जो भी आगे आप add बनाते हो, तो जो भी option आते हैं वो इसी के हिसाब से customize कर देगा जो leads के लिए best setup होना चाहिए, गूगल के हिसाब से, आगे आपको वही option दिखेंगे अगर आप लेते हो, create a campaign without a goal इसका मतलब है, आप सारी चीजों को खुद setup कर सकते हो आप ये decide कर सकते हो, कि आपको कौन सा option चाहिए, कौन सा option नहीं चाहिए सारा control आपके पास ठीक है, तो हमारे लिए best scenario क्या है, create a campaign without a goal हम अपने हिसाब से सारी चीजों को set करेंगे, हम Google को allow नहीं करेंगे कि भाईया, तुम set करके दो ठीक है, तो अभी हम करेंगे create a campaign without a goal मैं आगे के lessons में आपको ये select करके भी दिखा दूँगा, फिर आप को एक और idea हो जाग कि exactly Google इन से करता क्या है अभी के लिए हम क्या करेंगे, create a campaign without a goal देन देखो आपसे Google पूछ रहा है कि किस type का campaign बनाना चाहते हो, search बनाना चाहते हो, display बनाना चाहते हो, shopping बनाना चाहते हो, video, app, smart tags आप कौन सी campaign बनाना चाहते हो, तो हम बनाना, अभी हम क्या बना रहे है, search एड हना, तो हम लेंगे search then आप से पूछ रहा है कि again, आप क्या चाहते हो, इस campaign से, website visit चाहते हो, phone call चाहते हो, app download again, देखो होगा, क्या, आप जो select करोगे, Google आगे का setup उसी के हिसाब से custom कर देगा आपके लिए, again हमें वो नीची है, तो हम क्या करेंगे, content अब आप से Google कहा रहा है, कि campaign का नाम लिखो, ठीक है, तो suppose करो, मैं traffic भेज रहा हूँ, अपनी website पे, ठीक है, दीपक सिंह marketing.com पे, तो मैंने, और मेरा goal क्या है, lead generate करना, ठीक है, या फिर suppose करो, मेरा goal है, हाँ चलो lead generate ही समझ लेते हैं, तो यहाँ पर मैं लिख दूँगा, campaign name lead generation, और then मैं डाल दूँगा date, October takes, ठीक है, then Google आप से क्या पूछ रहा है, network, किस network पे आप चलाना चाहते हो, तो जैसे हमने पहले बात कि थी, हमें ये दोनों क्या कर देने है, high, ठीक है, अब ये जो settings है, start date, end date, आप ये set कर सकते हो, कि आपको add, कब start करनी है, और कब end करनी ह है, आप वो भी set कर सकते हो, या फिर अगर आपको कोई end date नहीं रखनी है, तो none कर दो, और अगर आपको add आज ही start करनी है, तो आप आज की date ले लो, अभी इस campaign URL options को रहने देते हैं, इसके बारे में मैं आपको आगे के lessons में समझाऊंगा, और dynamic search add settings भी हम अभी रहने देते ह और suppose करो location मेरे को रखनी है Delhi, तो यहाँ से हमने किया Delhi को target और location option में मैंने पहला वाल option selector लिया, ठीक है, language मैं कर देता हूँ, all, ठीक है, यह वाला जो audience है, यहाँ पे हमें कुछ select नहीं करना, यह क्या है, यह again आपको मैं आगे के lessons में समझाऊंगा, अभी हमें कुछ नहीं क आते हो, और select bid strategy directly, तो मैंने यह click किया, और मैंने यहाँ पे click किया, manual CPC, जैसे मैं आपको बताया था, most of the times हम क्या use कर रहोंगे, manual CPC, then आएगा show more settings, conversion अभी आपको नहीं देखना, बात में समझाऊंगा आपको, add schedule, जैसे हमने बात की थी, add schedule, start जब हम करेंगे campaign तो हमें नह कर रखी है, तो मैंने ले लिया, do not optimize, then add extensions, अभी के लिए हमें add extensions को भी touch नहीं करना, तो मैंने किया save and continue, ठीक है, आप देख सकते हो, अभी तक जो भी आपने किया, उसमें 4 से 5 options हैं, जो हमने अभी discuss नहीं किया, बाकी सारे हमने discuss कर रखे थे, then आप से Google पूछ रहे, add group का न add group के अंदर multiple keyword लिख सकते हो, ठीक है, एक add group के अंदर कितने keyword लिख सकते हो, multiple keyword, अभी के लिए हम क्या करते हैं, इस add group के अंदर multiple keyword लिखते हैं, then कल के lesson में मैं आप से बात करूँगा, कि क्या ये approach सही है, कि नहीं है, तो यहाँ पे suppose करो, मैं add group का नाम लिख देता हूँ, मै then Google पूछ रहे, default bid, कि भाया, एक click के कितने पैसे देना चाहते हो, तो suppose मैंने लिख दिया, 50 रूपे, ठीक है, then Google मुझसे पूछ रहा है, कि आप अपने keyword का, अपने जो भी keyword से वो यहाँ पे लिखो, तो suppose मैंने यहाँ पे लिखा, digital marketing agency, ठीक है, यह मेरा keyword है, अब देखो, मैंने ऐसे लिखा, मतलब यह कौन सा keyword यह है, broad match, अब अगर मैं इसके आगे पीछे यह लगा दूँ, तो यह क्या हो गया, exact match, ठीक है, तो मैंने एक keyword लिखा, मैं एक और keyword लिखता हूँ, इसको मैं लिख देता हूँ, best digital marketing agency, और इसके आगे पीछे भी मैं यह square brackets लगा देता हूँ, ठीक है, हो गया, दो keyword लिख दिए, मैं एक और keyword लिख देता हूँ, online marketing agency, और इसके आगे पीछे भी bracket लगा देते हैं, और एक और keyword लिखता हूँ, मैं, इसके आगे पीछे भी bracket लगा देते हैं, digital marketing company, ठीक है, यह लिख दिया, और इसे मैं करता हूँ, save and continue, ठीक है, अब Google आपसे क्या कह रहा है, add बनाने के लिए कह रहा है, क्या कह रहा है Google के भाईया, add बनाओ, तो सबसे उपर क्या आपसे पूछ रहा है Google, final URL, right, final URL, final URL का मतलब क्या है, user जब आपकी add पे click करेगा, तो किस URL पे जाएगा, ठीक है, तो for example, यह है मेरा URL, right, मैं चाहता हूँ user को यहाँ भेजना, तो मैंने यह copy किया, और यहाँ पे URL मैंने paste किया, ठीक है, देखो, आपको यहाँ पे दिख रहा है URL, then Google पूछ रहा है, headline, क्या headline लिखना चाहते हो, अब headline के देखो, limit क्या है, character limit, 30, 30 character limit है, तो मैंने यहाँ पे लिखा, digital marketing agency, अभी आज जस्ट मैं basic add बना रहा हूँ, कल हम इस add का audit करेंगे, और फिर हम देखेंगे कि क्या चीजें हैं, जो इसमें खराब की हैं, क्या चीजें हैं, जो इसको, जिसे नहीं करना, ठीक है, तो सपोज मैंने headline क्या लिखी, digital marketing agency, अब देन मेरे से Google कह रहा है headline 2, अब आप यहाँ add देख सकते हो, पहली headline यहाँ पे आगी है, digital marketing agency, then headline 2 है क्या, double your revenue, ठीक है, then Google बोल रहा है कि भाईया headline 3 है, तो वो भी लिख सकते हो, तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ, अपना नाम, अब आगे Google मेरे से क्या कह रहा है, display path, display path और final URL में देखो फरक है, display path वो होता है, जो user को दिखता है, for example, suppose करो मैंने सर्च मारा interior decorator, ठीक है मैंने क्या सर्च मारा interior decorator, अब देखो यह वाला देखते हैं, अब इसको click करो, अब यह देखो, यह जो question mark के बाद है ना, यह सारा हटा दो, इसके बारे में हम बाद में बात करेंगे, अब यह URL है, जिस पे मैं आ रहा हूँ, क्या है URL myk-berlin.com slash menu, तो यह क्या है आपका, यह है आपका final URL, क्या है जी, final URL, बट अगर मैं add देखूँ, तो add में क्या दिख रहा है, myk-berlin.com slash interior slash design, आपको दिख कुछ और रहा है, और यह खुल कुछ और रहा है, तो अब यह जो दिख रहा है, इसको हम क्या कहते हैं, display path, मतलब user को क्या दिखेगा, वो क्या होता है, display path, और user ultimately जहाँ जाएगा, उसको हम कहते हैं, final URL, ठीक है, अब यह है display path, तो path 1 में मैं लिख देता हूँ, digital, और path 2 में लिख देता हूँ, marketing, then google मुझसे कह रहा है, क्या लिखने के लिए, description, ठीक है, तो अब हम लिखेंगे description, वो लिखते हैं, we help businesses to double revenue in 90 days, click here to schedule your free call, यह मैंने लिख देता, description, ठीक है, एक description लिखा, अब मैं चाहूँ तो और description लिख सकता हूँ, ठीक है, तो सपोज मैंने एक और description लिखता हूँ, we have helped more than 120 companies in the last one year, ठीक है, और उसके बाद अभी यह URL option चोड़ दो, यह भी हम बाद में discuss करेंगे, यह URL option क्या है, तो अभी तक हमने क्या किया, हमने new text add किया, और final URL में हमने अपना final URL डाला, जा हम user को भेजना चाहते हैं, then हमने अपनी headline लिखी 1, और then हमने headline लिखी 2, then हमने headline लिखी 3, then हमने लिखा अपना display path, then हमने लिखा description 1, और then हमने लिखा description 2, URL option को हमने कुछ नहीं किया, और हमने किया save and continue, right, और ये कर दिया, हमने continue to campaign, अब इधर आते हैं Google Ads पे, और इधर जाते हैं campaign पे, आप देख सकते हो, ये रा campaign जो अभी मैंने बनाया था, lead generation, October 30, तो अभी मैंने किया क्या, एक simple सा campaign बनाया, उस campaign के अंदर मैंने एक ad group बनाया, और उस ad group के अंदर मैंने एक ad बनाई, अभी काफी सारे option थे, जो हमने नहीं देखे हैं, वो हम आगे के lessons में देखेंगे, बट आज का आपका task क्या है, कि जैसे मैंने एकदम एक basic ad बनाके आपको दिखाई, आपको भी एक एकदम basic ad बनानी है, एकदम basic जैसे हमने आज बनाया है, और कल के lesson में मैं इस ad का audit करूँगा, और then मैं आपको बताऊँगा कि इस ad में मैंने क्या-क्या गलतियां की हैं, और क्या-क्या गल्तियां आपको नहीं करनी इस एड में क्या-क्या इंप्रूव्मेंट करने हैं राइट बट पहले आप एक basic एड बनाओगा जैसा हमने आज बनाया ठीक है जी इस वीडियो को आप एक बार देख लेना अगर कोई problem हो रही होगी तो कल तो मैं दुबारे आपको एक बार बताऊंगा यह सारा जो भी इसमें problem है ठीक है थेंक्यू सो मच for watching this list